नमस्कार दोस्तों, भारतीय क्रिकेट के धुरंधर के अंतर्गत अब तक आप सुनील गावस्कर और टाइगर पटौदी से मिल चुके हैं। आज आपकी मुलाकात हम और एक महानतम बल्लेबाज से करवाने जा रहे हैं, gundappa vishwanath से। विश्वनाथ का जन्म मैसूर के भद्रावती में 12 फरवरी उन्नीस सौ उनचास को हुआ था। 1970 के दशक में उनकी गिनती भारत के सर्वश्रेष्ठ बल्लेबाजों के रूप में की जाती थी। उन्नीस सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ तिरासी तक वह भारतीय टेस्ट टीम का हिस्सा रहे। उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्नीस सौ बयासी तक वह भारत की तरफ से वनडे भी खेले और उन्नीस सौ पचहत्तर तथा उन्नीस सौ उन्यासी के विश्व कप में भी उन्होंने भाग लिया। इनका पूरा नाम गुंडप्पा रंगनाथ विश्वनाथ था। गावस्कर के बाद निर्विवाद रूप से वह इस दशक के बेहतरीन बल्लेबाज रहे। बैकफुट पर यह के यह शानदार खिलाड़ी हुआ करते थे। स्क्वायर कट इनका प्रिय शॉट था। कलाई का उपयोग करने में यह माहिर थे। चार स्लिप और एक गली होने के बावजूद कलाई की ताकत से मारे गए इनके स्ट्रोक, खासकर स्क्वायर कट, सीधा सीमा रेखा के बाहर ही पहुंचते थे। इनकी प्लेसिंग बहुत अच्छी थी। फील्डर के गैप से मारे गए इनके स्ट्रोक दर्शनीय हुआ करते थे और उन पर शर्तिया चार रन मिला करते थे। अपने पूरे कैरियर में यह कर्नाटक के लिए खेले। इन्हें विशी नाम से भी पुकारा जाता है। इनकी बल्लेबाजी की शैली काफ़ी कलात्मक और खूबसूरत थी। शॉट खेलते समय यह ताकत की अपेक्षा टाइमिंग पर ज़्यादा ध्यान देते थे। इनके पास विकेट के चारों तरफ खेलने के लिए शॉटों का भंडार था। स्लिप के यह बेहतरीन फील्डर थे। उन्नीस सौ सड़सठ में प्रथम श्रेणी क्रिकेट में प्रवेश करते ही आंध्रा के खिलाफ इन्होंने दोहरा शतक जमाया। अपने पहले ही टेस्ट में उन्नीस सौ उनहत्तर में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ कानपुर टेस्ट की प्रथम पारी में वह शून्य पर आउट हो गए और दूसरी पारी में जबरदस्त वापसी करते हुए इन्होंने शानदार एक सौ सैंतीस रन बनाए। यह मैच ड्रा रहा। इसके बाद तेरह टेस्ट मैचों में इन्होंने तेरह शतक जमाए और यह सभी मैच भारत ने जीते। उनका सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन चुनौतीपूर्ण पिचों पर आया। हालांकि उन सर्वश्रेष्ठ पारियों में शतक तो नहीं बना, परंतु टीम की सफलता के लिए वह पारियां बहुत महत्वपूर्ण साबित हुईं। वेस्टइंडीज और ऑस्ट्रेलिया, जो कि अपनी तेज रफ्तार गेंदबाजी के लिए जाने जाते थे, उनके खिलाफ विश्वनाथ का औसत हमेशा पचास से ऊपर रहा। उन्नीस सौ चौहत्तर पचहत्तर में मद्रास में एंडी रॉबर्ट्स का खौफ कहर बरपा रहा था। भारत ने एक सौ नब्बे रन बनाए, जिसमें सत्तानवे रन विश्वनाथ के बल्ले से निकले थे।
शतक न बनने के बावजूद भी यह पारी विश्वनाथ की बेहतरीन पारियों में एक मानी जाती है। यह मैच भारत ने जीत लिया। विजडन हंड्रेड ने इसे अड़तीसवीं सर्वश्रेष्ठ पारी और दूसरी सर्वश्रेष्ठ गैर शतकीय पारी का दर्जा दिया। मद्रास के पहले कलकत्ता में भी विश्वनाथ की शतकीय पारी के कारण भारत विजयी रहा था। बंबई के अंतिम मैच में विश्वनाथ ने हालाँकि 75 रन तो बनाए, परंतु भारत यह टेस्ट सीरीज़ तीन दो से हार गया। 1975-76 के वेस्टइंडीज दौरे में विश्वनाथ के बल्ले ने ज़बरदस्त प्रहार किए। पोर्ट ऑफ़ स्पेन में 112 रन की शानदार पारी खेली, जिसने 403 रन के एक बड़े लक्ष्य का पीछा करने में टीम की काफ़ी मदद की और भारत ने यह मैच जीत लिया। यह उस समय का सबसे बड़ा स्कोर था जिसे भारत ने पीछा करते हुए जीता। उन्नीस सौ के मद्रास टेस्ट में भारत ने 255 रन बनाए, जिसमें विश्वनाथ ने शानदार 124 रन ठोके थे। विश्वनाथ के दम पर भारत ने यह टेस्ट सीरीज़ जीत ली थी। उन्नीस सौ बयासी तिरासी की पाकिस्तानी सीरीज़ में भी विश्वनाथ टीम का हिस्सा रहे। विश्वनाथ उन भारतीय बल्लेबाजों में एक थे जिन्हें अनगिनत बार पाकिस्तानी अंपायरों के गलत निर्णय का शिकार होना पड़ा। पाकिस्तानी अंपायरों के विवादास्पद फैसलों के कारण विश्वनाथ का प्रदर्शन काफ़ी प्रभावित हुआ। पाकिस्तानी अंपायर अपने गेंदबाजों के प्रति पक्षपाती माने जाते थे। अंततः यह सब देखते हुए उन्नीस सौ चौरानवे में test match में एक तटस्थ अंपायर की शुरुआत हो गई। विश्वनाथ ने दो टेस्ट मैचों में भारत की कप्तानी की, एक मैच हारे और एक मैच ड्रा रहा। इससे पहले मैच भारत और वेस्ट भारत और इंग्लैंड के बीच जो खेला गया वह गोल्डन जुबली टेस्ट था। यह टेस्ट बॉब टेलर से जुड़ी एक घटना के कारण यादगार बन गया। अंपायर ने बॉब टेलर को आउट करार दे दिया था। विश्वनाथ के हिसाब से यह गलत निर्णय था। उन्होंने बॉब टेलर को वापस क्रीज पर बुला लिया। इसके लिए उन्हें अंपायर से विवाद भी करना पड़ा। यह मैच भारत हार गया। विश्वनाथ के इस फैसले के लिए उनका बहुत ही सम्मान किया गया और आज तक उन्हें निष्पक्षता के लिए याद किया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने के बाद इन्होंने 1999 से लेकर 2004 तक आईसीसी रेफरी के रूप में भी काम किया। इन्होंने चयनकर्ताओं के अध्यक्ष और भारतीय टीम के प्रबंधक के रूप में भी काम किया। 2009 में बीसीसीआई द्वारा भारत के सबसे प्रतिष्ठित पुरस्कार colonel C K Naidu life time achievement award से इन्हें सम्मानित किया गया। विश्वनाथ ने अपने कैरियर में इक्यानवे टेस्ट खेलकर 6080 रन बनाए। तीसरे नंबर के यह विश्व के बेहतरीन बल्लेबाज हुआ करते थे। इन्होंने 14 शतक और 35 अर्धशतक भी बनाए। इनका सर्वोच्च स्कोर 222 रन है। वनडे में 25 मैच खेलकर दो अर्धशतकों की मदद से इन्होंने चार सौ उनतालीस रन बनाए। स्लिप में क्षेत्र रक्षण करते हुए टेस्ट मैचों में इन्होंने तिरसठ कैच भी लपके। कलाई से शॉट खेलने वाले विश्व क्रिकेट में विश्वनाथ के जैसा आज तक कोई दूसरा बल्लेबाज नहीं हुआ। महानतम बल्लेबाज सुनील गावस्कर ने भी विश्वनाथ की तारीफ करते हुए उन्हें उस दौर का सर्वश्रेष्ठ बल्लेबाज बताया है। गावस्कर की बहन कविता से विश्वनाथ की शादी हुई। दैविक नाम का उनका एक बेटा भी है। तो ये मुलाकात थी gundappa vishwanath से आपकी। ये वो दौर था मित्रों जब टेलीविजन पे मैच नहीं देखा जाता था, कमेंट्री का जमाना था, लोग कमेंट्री के दीवाने थे। जसदेव सिंह, रवि चतुर्वेदी और जोगा राव जैसे कमेंटर हुआ करते थे। पॉकेट ट्रांजिस्टर चलन में इतना ज़्यादा आ चुका था, जो भी क्रिकेट के बारे में कुछ जानता था वो कान में ट्रांजिस्टर लगाए कमेंट्री सुनता हुआ चलता था। पान की दुकान, चाय की दुकानों पर कमेंट्री अगर होती थी तो वहां भीड़ लग जाया करती थी। ये विश्वनाथ का वो दौर था। मैं भी कमेंट्री सुना करता था। कितना बढ़िया लगता था जब रवि चतुर्वेदी या जसदेव सिंह बोला करते थे। एंडी रॉबर्ट्स अपने लंबे बॉलिंग रनअप पर चार स्लिप, एक गली, एक एक्स्ट्रा कवर, एक मिड ऑफ। एंडी रॉबर्ट्स ने दौड़ना चालू किया, right arm over the wicket, ये गेंद ऑफ स्टंप के ऊपर और ये शानदार चौका विश्वनाथ के बल्ले से। ये गेंद ऑफ स्टंप से थोड़ा सा बाहर की तरफ निकलती हुई विश्वनाथ बैकफुट पर गए और कलाइयों का की मदद से ये शानदार स्क्वायर कट स्लिप और गली के बीच से जब तक के फील्डर कुछ समझते गेंद गोली की रफ्तार से सीमा रेखा के पार पहुंच चुकी थी। इस तरीके से कमेंट्री हुआ करती थी। अब तो वो दौर नहीं है और ना लौट के आएगा। आजकल तो टीवी पे सब कुछ होता है। तो मित्रों, ये आपको मैंने विश्वनाथ से मिलाया। अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब कीजिएगा। और अगले मंगलवार को मिलवाते हैं हम आपको एक फिरकी गेंदबाज से, फिरकी का जादूगर भगवत चंद्रशेखर से। तो इंतजार कीजिए अगले मंगलवार को। मैं सफर पे रहूंगा, यात्रा पे रहूंगा, अभी भी हूं। कल से मेरी लंबी यात्रा शुरू हो रही है, लेकिन समय पर वीडियो अपलोड होता रहेगा। नमस्कार, आप लाइक कमेंट करते रहिए।